नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, साल 2024 का पहला सूर्य ग्रहण 8 अप्रैल 2024 को लगने जा रहा है। ऐसे में आज के इस वीडियो में हम लोग इस ग्रहण के सही समय के विषय में बात करेंगे, सूतक काल के बारे में जानेंगे, यह ग्रहण कौन-कौन से देशों में दिखाई देगा, क्या यह ग्रहण भारत में लगेगा, क्या इस ग्रहण से जुड़े हुए नियमों का पालन हमें भारत में भी करना है, इन सभी के विषय में हम विस्तार से बात करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को भी लाइक कर दीजिए। दोस्तों, साल का पहला चंद्र ग्रहण 25 मार्च को लगा था और अब इसके ठीक 14 दिन बाद 8 अप्रैल को साल का पहला सूर्य ग्रहण लगने जा रहा है। और ऐसा माना जाता है यदि 15 दिनों के अंदर दो ग्रहण लगे तो ऐसे ग्रहण बहुत ही ज़्यादा खास होते हैं और इन ग्रहणों में हमें ग्रहण से जुड़े हुए नियमों का पालन अवश्य करना चाहिए। खास करके अगर यह ग्रहण आपके देश में लगा हो तो आपको ग्रहण से जुड़े हुए नियमों को जरूर मानना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं सबसे पहले इस सूर्य ग्रहण के सूतक काल के बारे में, फिर हम लोग समय और देश के विषय में बात करेंगे। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते होंगे, सूर्य ग्रहण लगने से ठीक 12 घंटे पहले ग्रहण का सूतक काल शुरू हो जाता है। हालांकि चंद्र ग्रहण में यह सूतक काल 9 घंटे पहले शुरू होता है। सूतक काल शुरू होने के बाद देश भर के तमाम मंदिरों के कपाट बंद कर दिए जाते हैं। इस दौरान मंदिरों में प्रवेश वर्जित माना जाता है। इस दौरान सभी प्रकार के शुभ कार्यों की मनाही होती है। ऐसा माना जाता है सूतक काल लगने के बाद किसी भी प्रकार के शुभ कामों को नहीं करना चाहिए। दोस्तों, सूतक काल की समाप्ति ग्रहण के समाप्ति के साथ ही होता है। दोस्तों, आपको बता दें कि अगर आपको ग्रहण का सही समय पता है तो आप उसमें से 12 घंटे घटा करके सूतक काल का समय निकाल सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं यह ग्रहण कौन-कौन से देशों में दिखाई देगा और इस ग्रहण का सही समय क्या होगा। दोस्तों, साल का पहला सूर्य ग्रहण रात 9:12 से शुरू हो रहा है। 8 अप्रैल की रात 9:12 से शुरू होगा और यह रात 2:22 पर समाप्त होगा। इस ग्रहण का सूतक काल 8 अप्रैल की सुबह 9:12 से ही शुरू हो जाएगा और सूतक काल की भी समाप्ति रात के 2:22 पर ही होगी। दोस्तों, यह ग्रहण यूरोप, नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका में दिखाई देगा। यह ग्रहण भी भारत में नहीं दिखाई देगा। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा।